दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जब भी आप अपनी G S T R one file करते हैं तो उस केस में अगर आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है यानी गलती हो जाती है, उस गलती को आप कैसे इसके अंदर इम्प्लीमेंट करेंगे, यानी उस गलती को जो है आप अपना सुधार करके अगर आपको अपनी G S T R one file करनी है तो वो आप कैसे करेंगे, वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो अभी यहाँ पर मैंने G S T R one जो है उसको रेडी टू फाइल कर दिया, लेकिन इसमें मेरे से एक मिस्टेक हुई है और वो मिस्टेक क्या है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे मैं अपनी नवंबर मंथ की जो है G S T R one file कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ प्रिपेयर ऑनलाइन और इसके अंदर मैंने जो टोटल एंट्रीज़ की हैं बी टू सी, उसके अंदर थर्टी थ्री एंट्रीज़ हैं और यहाँ पे एक क्रेडिट नोट की एंट्री है, जो कि क्रेडिट नोट की एंट्री आप जब मैंने इस पोर्टल पे किया था तो उसका मैंने लाइव वीडियो भी बनाया था और मेरे इस चैनल पे आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी। अब इसी के साथ टोटल नवंबर मंथ के अंदर मेरे बी टू सी के जो है टोटल थर्टी थ्री एंट्रीज़ है और वो एंट्रीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे स्टेट वाइज। अब जैसे टोटल थर्टी थ्री है तो मैं यहाँ पे शो करता हूँ फिफ्टी, तो टोटल जितनी भी एंट्रीज़ होती है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। अब इसके अंदर आप देखेंगे कि जो मेरे से मिस्टेक हुई है वो मिस्टेक ये है कि यहाँ पर मेरी एक एंट्री जीत हो जो मेरे से यहाँ पे जो उत्तर प्रदेश की जो एंट्री है यानी ट्वेल्व परसेंट के अंदर आप देखेंगे यहाँ पे जीरो जीरो, तो यहाँ पे अभी मैंने क्या किया, इसको रेडी टू फाइल किया, लेकिन मैंने अभी इसकी समरी जो है वो जनरेट मैंने की थी, लेकिन इसके साथ मैंने इसको अभी फाइल नहीं किया। तो फाइल करने से पहले यहाँ पे ये एडिट का ऑप्शन दिया गया है इसके अंदर, तो यहाँ पे मैं अभी एडिट करूँगा। जो मेरी उत्तर प्रदेश की जो एंट्री थी मेरी, उसी के अंदर यहाँ पे ये, तो ये वाली एंट्री मेरे से मिस हो गई थी और इसी को जो ट्वेल्व परसेंट है अब मैंने इसको कर दिया सेव। तो अब ये एंट्री जो है यहाँ पे अब सेव हो चुकी है और अब मैं यहाँ पे जाता हूँ बैक, और अब बैक जाने के बाद में अब मुझे क्या करना है कि जो टोटल मेरी इसके अंदर थर्टी थ्री एंट्रीज थी, अब यहाँ पे मैं जनरेट समरी, यानी कि अब यहाँ पे देखिए, अब जैसे ही मैं यहाँ पे जनरेट समरी करूँगा, क्योंकि जब कभी भी आप समरी जनरेट करते हैं तो समरी जनरेट करने का मतलब ये होता है कि आप अपनी एंट्रीज़ को चेक करना। तो जैसे मैंने यहाँ पे किया, ये मैंने जो है समरी इसकी जनरेट की और अब मैं इसको जो है रिफ़्रेश करूँगा तो जब जाके इसकी जो है समरी जनरेट हो जाएगी और यहाँ पर जो है ये ऑप्शन आपका चेंज हो जाएगा और ऑप्शन आ जाएगा प्रोसीड टू फाइल का। तो अब मैं इसको जब देखिए रिफ़्रेश करता हूँ, यहाँ से आपको पोर्टल से ही रिफ़्रेश करना है, आप अपने जो है क्रोम या ब्राउज़र से नहीं करेंगे, आप यहीं से जो है इसको रिफ़्रेश करेंगे। तो अब जैसे ही आप इसको रिफ़्रेश करेंगे तो अब यहाँ पर आ गया आपके देखिए ऑप्शन चेंज हो गया और यहाँ पे आ जाता है प्रोसीड टू फाइल। अगर आप फर्स्ट टाइम करते हैं तो यहाँ पे डाउनलोड समरी का भी ऑप्शन आ जाता है, तो उस समरी को आप डाउनलोड करके अपने पोर्टल के अंदर उसको चेक कर सकते हैं कि आपने जो समरी बनाई है और आपने जितनी पोर्टल पे एंट्री की है वो करेक्ट है या नहीं है। तो अब मैं यहाँ पे कर देता हूँ प्रोसीड टू फाइल। अब यहाँ पर आप टोटल जो भी है उसकी एक समरी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है कि टोटल कितने आपने अंदर यहाँ पे सेवन नंबर की जो टेबल थी आपकी और उसके अंदर नेट वैल्यू आप देखेंगे टोटल थर्टी थ्री एंट्रीज थी और उसके अंदर मेरा जो अमाउंट निकल के आ जाता है यानी टैक्सेबल अमाउंट आ जाता है forty eight thousand one hundred thirty four. और इसके अंदर यहाँ पे जो होता है आईजीएसटी अमाउंट और सीजीएसटी और एसजीएसटी वो सारे के सारे अमाउंट आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं इस टेबल के अंदर। ये आपका आईजीएसटी है, ये सीजीएसटी और ये एसजीएसटी, ये दो अमाउंट आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो अब यहाँ पर मैं आपको अपनी जो है वो समरी दिखा देता हूँ, जो समरी मैंने जनरेट की है। तो ये समरी मैंने अपनी एक्सेल के अंदर इसको जो है जनरेट किया है और मेरी समरी का जो अमाउंट है यहाँ पे ग्रांड टोटल आता है forty eight thousand one hundred thirty five rupees. तो ये जो समरी मेरी है, जितने भी मेरे प्लेटफॉर्म थे उन सब की समरी मैंने बनाई थी और उसी की एंट्री मैंने पोर्टल पे की है। तो यहाँ पर जो आपने जो पोर्टल पे आप देखेंगे forty eight thousand one hundred thirty four यानी एक रुपये का इसके अंदर फ़र्क है, जो कि कोई इतना मेजर इश्यू नहीं है। और यहाँ पे आईजीएसटी और सीजीएसटी और एसजीएसटी अमाउंट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और इसके साथ ही जो क्रेडिट नोट है उसकी भी एंट्री आपको इसके अंदर देखने को मिलती है। तो ये देखिए नाइन बी के अंदर क्रेडिट और डेबिट नोट, तो यहाँ पे जो मेरे क्रेडिट नोट की एंट्री है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। Twenty three thousand two hundred twenty rupees की मेरी क्रेडिट नोट की एंट्री है और उसके अंदर जितना मेरा ये जो सी जी एस टी और S G S T amount है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और इसके बाद नीचे आपको जो है टोटल यहाँ पे जो वैल्यू निकल के आ जाती है, अब वैल्यू आप देखेंगे कि ये फोर्टी एट थाउजेंड थी, उसमें से मेरा ट्वेंटी थ्री थाउजेंड जो है लेस हो जाता है और लेस होने के बाद में जो अमाउंट निकल के आ जाता है वो हो जाता है ट्वेंटी फोर थाउजेंड। और यहाँ पे ये आई जी एस टी है और ये सी जी एस टी और एस जी एस टी, तो यहाँ पे क्रेडिट नोट की वजह से यहाँ पे अमाउंट आपको जो है नेगेटिव में देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ तो हो गई कि अब यहाँ पे एंट्रीज़ को आप कंप्लीट चेक करें और चेक करने के बाद ही अब आपकी जो फाइनल स्टेप है यानी कि फाइल स्टेटमेंट, आपने सारा सब कुछ चेक किया और चेक करने के बाद में आप इसको फ़ाइल करेंगे। तो अगर इसकी समरी को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से डाउनलोड समरी हो जाता है, जो कि एक पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर डाउनलोड होती है और इसको आप जो है अपने अकॉर्डिंग चार पेज इसमें दिए गए हैं, उसमें आप अच्छे से इसको चेक कर सकते हैं या ऑन रिकॉर्ड आप इसको डाउनलोड करके अपने कहीं पर भी इसको सेव कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी जो पोर्टल पे दिख रही थी उसी की ये पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर आपको देखने को मिलती है। तो अब मैं इसको जो है कर देता हूँ यहाँ पे फाइल स्टेटमेंट और यहाँ से आपको इसको चेक करना है। चेक करने के बाद आपको यहाँ से अपना नेम जो सेलेक्ट करना है और यहाँ पे विथ डीएससी और with EVC, DSC digital signature होते हैं और फाइल विथ ईवीसी यानी आपको ओटीपी रिसीव होगा अपने नंबर पे और उसको आपको यहाँ पे एंटर करना है। और यहाँ मैं कर देता हूँ वेरीफाई। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने अपना जो है G S T R one November month की जो है सक्सेसफुली फाइल मैं कर चुका हूँ। तो यहाँ पे मैसेज भी मेरे पास मिल चुका है कि यहाँ पे जो है G S T R one successfully file जो ये है अपना नवंबर मंथ की G S T R one. अब जब मैं वापस अपने डैशबोर्ड पे आ जाता हूँ रिटर्न, और रिटर्न के अंदर जो है यहाँ पे नवंबर मंथ मैं सेलेक्ट करता हूँ और सर्च, तो यहाँ पे आप देखेंगे G S T R one जो कि ये मेरी फाइल हो चुकी है। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपना जब G S T R one अगर फाइल करते हैं, फाइल करने के साथ ही अगर आप समरी जनरेट कर देते हैं तो समरी जनरेट करने का जो ऑप्शन दिया जाता है वो इसीलिए दिया जाता है कि आप अपनी समरी को अच्छे से चेक कर लें और समरी जनरेट करने के बाद में अगर आप उसमें कोई चेंजेस करते हैं, चेंजेस करने के बाद उसकी दोबारा समरी जनरेट करें और प्रोसीड टू फाइल करने के बाद अगर आप इसको एक बार सबमिट कर देते हैं तो उसके बाद उसको अगर कोई चेंजेस होते हैं तो वो नेक्स्ट मंथ के अंदर होते हैं, इस मंथ के अंदर वो चेंजेस नहीं होते हैं। तो इस तरह से आप अपने G S T R one के अंदर जो अगर एंट्रीज आपसे बाय मिस्टेक मिस हो जाती है या एंट्री गलत आपसे फीड हो जाती है तो उसका आप करेक्शन करके अपने पोर्टल पे G S T R one को फाइल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।